एक उत्साह होनी चाहिए, दिल में एक चाहत होनी चाहिए किसी भी चीज़ के लिए। जैसे हमारा जो मुख्य टॉपिक है मैथमेटिक्स, आज हम जो लोग पढ़ते हैं इस क्लास में, इसमें बहुत से छात्रों के ऐसे बड़े हताश निराश वाले मैसेज आते हैं कि सर मुझे गणित नहीं आती, क्या करें आखिर, ऐसा कोई जादू बता दो जिससे मुझे Math आने लगे। क्योंकि हमने ट्वेल्थ में Math नहीं पढ़ा था, टेंथ में नहीं पढ़ा था, कक्षा आठ के बाद गणित छूट गई थी, उसके बाद हमने बीएड कर लिया और एमए कर लिया और भी बहुत सारी डिग्रियां ले लिया, ढेर सारी झोला भर, लेकिन मुझे गणित आती ही नहीं है। और इन डिग्रियों का तभी प्रयोग होगा जब कोई कंपटीशन एग्जाम निकलेगा, और कोई कंपटीशन तब निकलेगा जब गणित आएगी। तो ये सारी मुसीबतों का समाधान एक ही है कि आपके दिल और दिमाग में हमेशा ये बात रहनी चाहिए कि मुझे गणित सीखना है, मुझे सीखना है तो सीखना है, हर हाल में सीखना है, कैसे भी सीखना है। और कुछ भी असंभव है नहीं इस दुनिया में, कुछ भी असंभव है नहीं इस दुनिया में, सब कुछ संभव है। तो फिर आप सीख सकते हैं। बस आपको क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को समझना है। मैथमेटिक्स ऐसा सब्जेक्ट है, अगर आप छोटी छोटी टॉपिक पॉइंट लेकर के चलेंगे, आपको जो समझ में आए तो आपको मज़ा आएगा, फिर आपका मतलब मन लगेगा उसमें, दिल लगेगा, और फिर आपको नींद नहीं आएगी, आप पढ़ते चले जाओगे, आगे आपको आने लगेगा। लेकिन अगर आप स्टार्टिंग में ही हमारे प्रधानमंत्री जी की बात लेके बैठ गए कि भैया पहले बड़ा बड़ा सवाल करो, तो तुम बड़ा बड़ा के चक्कर में सो जाओगे। मालूम है जब गणित का सवाल नहीं आता तो नींद बहुत अच्छी आती है, लेके बैठोगे तो नींद बहुत अच्छी आएगी, है ना। तो इसलिए स्टेप बाय स्टेप छोटे छोटे क्वेश्चन करिए और सीखते चलिए। आज तक हम लोगों ने बीस क्लास पढ़ लिया ना, आज इक्कीस नंबर क्लास है। बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं काफ़ी देर से, आ, कुछ बच्चों के कमेंट हम देखना चाहेंगे, जैसे कि राज पटेल, बरसा सिंह राजपूत, श्वेता, अंजलि कुमारी, दुर्गा प्रधान, रविशंकर और यम भाई गेमिंग, संदीप, नितेश, चिराग, मोनिका सिंह, प्रियंका ठाकुर, रवि और एक हैं अनुज, सुधांशु। भाई देखो बहुत से कमेंट आ रहे हैं तो हम कमेंट ही पढ़ेंगे तो क्लास नहीं चलेगी, इसलिए माफ़ी चाहते हैं आप सभी से। चलिए क्लास में आगे बढ़ते हैं। साथियों आज तक आप लोगों ने कितना पढ़ा है भैया? आज तक आप लोगों ने पढ़ा है लाइव नंबर ट्वेंटी तक, आज है ट्वेंटी वन। रेड कलर से अगर कम दिखेगा तो बता देना, बिल्कुल टेंशन मत लेना। आज हम पढ़ेंगे एलसीएम। आप लोग ये बताओ कितने लोगों को एलसीएम आता है? आप लोगों को एलसीएम आता है क्या? चलो आज का जो टॉपिक है वो क्या है, एलसीएम। बिल्कुल गहराई से सीखेंगे, एकदम पूरा फंडा सीखेंगे एलसीएम और एचसीएफ का। बस आप लोग पूरा एंड तक क्लास को देखना। अगर गणित सीखना है तो बच्चा क्लास छोड़ के ना जाना, ये हमारा आपके लिए पर्सनल सुझाव है। अगर पढ़ना चाहते हो तो कम से कम बीस मिनट देखना, नहीं सीखना चाहते हो तो पहले चले जाओ। ऐसा नहीं कि दो मिनट देखो फिर निकल लो, तुम पहले ही चले जाओ तभी हम शुरू करें। जिनको जाना है निकल लो, जिनको पढ़ना है सीरियस, बीच में डिस्टर्ब नहीं करना, रेगुलर पढ़ना, ठीक है। चलें भैया, शिवकांत शुक्ला, ठीक है, आता है तो चलो जवाब दो, ठीक है। जिनको आता है वो सबसे पहले जवाब देंगे। फर्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पर लिखेंगे, एकदम छोटा क्वेश्चन, चूंकि हम जीरो लेवल से चलते हैं, तो ये बताओ बच्चा छः और आठ का एलसीएम क्या होगा? चलो कोई भी बता दे, छः और आठ का एलसीएम क्या होगा? और एलसीएम जैसा कि आपको पता है ये तीन लेटर से मिलके बना है, तो भैया इनका मतलब होता है least, L E A S T, English यही तो होती ना, कॉमन, कॉमन मल्टीपल। अब ये नाम वाम आपको कम समझ में आएगा, सिर्फ आपको बेसिक फंडा समझ में आएगा, जो आप समझना चाहते हैं वो मैं बता रहा हूँ, बस आप देखते जाओ, ठीक है। इसका कोई आंसर बताया? कोई नहीं बता रहा। अभिनव दो बता रहे हैं, गलत है, जो जो दो बता रहे हैं सबका गलत है। बड़े एकदम क्या बोलूँ मैं, हाँ इतने गंदे हो तुम लोग। एलसीएम कह रहे हो आ रहा है आ रहा है, यही से आता है, दो होगा इसका एलसीएम, पता नहीं कहाँ से गिरे हो तुम। चलो एचसीएफ दो होगा बच्चा, एलसीएम दो नहीं होगा। अब देखो समझो, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, इसे क्या बोलते हैं जानते हो? लघुत्तम समापवर्त्य। हिंदी में इसका नाम जो होता बड़ा ही खतरनाक है, हिंदी नाम ये होता है लघुत्तम समापवर्त, ये वर्तक नहीं होता है, महत्तम समापवर्तक होता है एचसीएफ में, ठीक है। क्या होता है? महत्तम समापवर्तक। उधर साइड दिखेगा? हाँ दिखेगा, समापवर्तक, ये इसके हिंदी नाम है। तो देखो इधर साइड में समझो, हाँ बिल्कुल चौबीस हो सकता है, ठीक है। देखो एक्चुअली एलसीएम होता क्या है, ये एक गुणज होता है, मल्टीपल होता है, ये फैक्टर नहीं होता। जैसे यहाँ पे देखो है ना, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी एक ऐसा मल्टीपल, एक ऐसा गुणज जो इन दोनों से कट जाए, दोनों नंबर से। आप समझ रहे हो ना, मतलब इनके पापा को खोजना है, यानी ये दोनों जिसके पुत्र हैं। आप समझ गए, एलसीएम का मतलब यही है, समझ गए कि नहीं? यानी 24 है, मतलब ऐसे समझ लो आप, ये क्या है, 24 के दोनों क्या है, बेटे हैं, पुत्र हैं, मतलब पुत्र और पुत्रियां, कुछ भी समझ लो तुम, समझ में आया ना। लेकिन एचसीएफ में उल्टा होता है, एचसीएफ में उल्टा होता है। एचसीएफ में क्या होता है, एचसीएफ में भैया मम्मी पापा दोनों हो जाते हैं, उनके बच्चा एक हो जाता है छोटा सा, वो ढूंढता है उनको। देखो कैसे, जैसे अगर हम इसमें एचसीएफ की बात करें छः और आठ में, तो इनका एचसीएफ क्या होगा, दो होगा। क्या होगा, दो। इसका मतलब ये कि ये दोनों गार्जियन हैं जिनका ये पुत्र है, समझ में आया। यानी इसमें क्या है, इस दो से ये दोनों नंबर कटने चाहिए।
समझ में आया ना? इस दो से ये दोनों नंबर कटने चाहिए। और इसमें क्या होता है कि इन दोनों से ये कटना चाहिए। दोनों में अंतर समझ में आ रहा है कि नहीं बताओ जल्दी सभी बोलो, दोनों में अंतर समझ में आ रहा कि नहीं? अभी हम गणित किताबी ज्ञान नहीं पढ़ रहे, अभी हम सिर्फ इसको समझ रहे हैं व्यवहारिक रूप में। बताओ आया समझ में कि नहीं? ये एलसीएम है, क्या है भैया? ये एलसीएम है। इसका मतलब ये है कि दिए गए इन दोनों नंबर से ये कटना चाहिए पूरी तरह, कंप्लीटली डिवाइड होना चाहिए, मतलब छः से भी और आठ से भी। लेकिन इसमें क्या होता है एचसीएफ में, इसमें थोड़ा सा सीन अलग होता है। ये क्या है एक्चुअली फैक्टर है। इसमें ये होता है कि इस नंबर पे ये दोनों कटने चाहिए, दोनों कटने चाहिए। बात समझ में आई ना? आई ना समझ में? सबको समझ में आई ना? आई सबको समझ में? मोनिका सिंह, कल बोर्ड मास खत्म हो गया। बोर्ड मास में जो बेसिक पढ़ाना था जीरो लेवल, वो उतना ही था, उतना ही पढ़ाना था। इसके अलावा विस्तृत क्लास के लिए यहाँ पे टाइम नहीं है, फिर टाइम बचेगा तो पढ़ा दिया जाएगा। बाकी आप PVR study app में जाके वहाँ से देख सकते हैं डिटेल में सब पूरा फुल। ठीक है, चलें आगे बढ़ें। लवली सिंह, कमेंट ना करिए ज़्यादा, क्लास पे ध्यान दीजिए। सबको ये मतलब समझ में आया तो सभी बोलो yes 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 yes. Robin Kumar, Raj Vishal, Sapna, Varsha, ठीक है चलो। तो अभी हम लोगों ने क्या सीखा? अभी कोई नियम नहीं सीखा, सिर्फ हम लोगों ने ये सीखा कि आखिर एलसीएम होता क्या है, एलसीएम और एचसीएफ में क्या अंतर है, आप समझ गए ना। एलसीएम का मतलब क्या होता है, अभी मैंने बताया कि वो क्या होता है, वो भैया क्या होता है, उनका पापा होता है, उनके दो बच्चे होते हैं। एचसीएफ में उल्टा हो जाता है बस। तो चलो अब हम नियम सीखते हैं। अब क्या करते हैं, अब हम नियम सीखेंगे इनके नियम। सबसे पहले एक आसान सा नियम ये सीख लो कि कोई भी दो संख्याएं जो आपस में अभाज्य हैं, मतलब कोई भी दो संख्या जो आपस में अभाज्य है, मतलब वैसे अभाज्य हो अलग अलग या ना हो। जैसे अगर हम ऐसे बात करें, जैसे मान लो तीन है और दो है, मतलब एक प्रकार से ये समझो इनके कोई कॉमन फैक्टर ना हो, इनके कोई कॉमन फैक्टर ना हो, तब इनका एलसीएम क्या होता है जानते हो? इनमें कोई नियम नहीं लगाया जाता है, इनको देख करके उत्तर बताया जाता है। कितना होगा आप जानते हो? देखो समझ लो, कुछ चीज़ें आपको सीखना है, यहाँ पे कोई नियम अभी हम नहीं पढ़ा रहे हैं। इस तरह की कोई भी दो संख्याएं हो या दो से अधिक हो जिनके आपस में कोई कॉमन फैक्टर ना हो, मतलब उभयनिष्ठ गुणनखंड, गुण क्या बोलते हैं उसे, फैक्टर मीन्स गुणनखंड, उभयनिष्ठ गुणनखंड ना हो तो उनका एलसीएम उनका गुणनफल हो जाता है। समझ में आया ना? उनका एलसीएम क्या हो जाता बच्चा? उनका गुणनफल हो जाता है बाबू, ठीक है, याद रखना। तो इनका जो एलसीएम होगा इन दोनों का गुणा करके बनेगा छः आएगा। कितना आएगा? छः। सबको समझ में आया? इसी तरह से अगर दूसरा देखें, मान लो हमने लिखा ग्यारह और तीन, तो इनका जो एलसीएम होगा भैया वो ग्यारह तीन तैंतीस होगा। लेकिन अब तुम इसका मतलब ये ना सीख जाना कि सब में एलसीएम निकालने के लिए गुणा ही कर देते हैं, नहीं, ऐसा हर जगह दाल नहीं गलती। हम्म, देखो समझो, दोनों संख्या जो भी है, दो है या तीन है, कितनी भी है, उनमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए। अगर कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो उनका एलसीएम निकालने के लिए उनका गुणा कर देते हैं, बाकी और कुछ नहीं करते हैं, बस सिंपल सा है। सभी समझ गए ना? चिराग बच्चा इतना ज़्यादा ना भेज दो कि यहाँ भी उजाला हो जाए, हाँ? काहे को ये सब भेज रहे हो? चलो एक और बताओ, जैसे दो तीन सात, इसका एलसीएम कोई बताएगा? अभी हम किसी रूल पे नहीं चल रहे हैं, अभी हम आपको ऐसा फंडा सिखा रहे हैं कि तुम बिना कुछ करे जान जाओ। लेकिन हाँ, जो स्कूल लाइफ में है ऐसा दिमाग ना लगाना वहाँ पे, नहीं गुरुजी तुमको जीरो दे देंगे, कहेंगे ये दिमाग यहाँ नहीं लगेगा। बस आप यहाँ से सिर्फ आंसर समझ सकते हो, लेकिन अगर आप स्कूल लाइफ में हो, जैसे मान लो कक्षा दस तक या उसके नीचे हो, तो नियम से ही लगाओगे, मतलब आठ तक हो फिलहाल, दस में तो कहीं एलसीएम आता नहीं। हाँ, सबको समझ में आया ना? वर्षा सिंह, आप अपना कमेंट पे ध्यान दीजिए, ठीक है। चलिए समझिए, इनका एलसीएम क्या होगा भैया? पहले देखो दो है, तीन है, फिर सात है, ये सभी आपस में क्या है? अभाज्य है, इनके कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। हाँ, वन को छोड़कर, वन तो सब में रहता है, उसका कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो दो तिहाई छः सत्ते बयालीस, इनका मल्टीपल कर लोगे फोर्टी टू आएगा, यही क्या होगा? उत्तर होगा, यही क्या होगा? आंसर होगा। अच्छा ये बताओ, ललकी वाली पेनिया भी दिख रही कि नहीं भाई? हाँ, कुछ ज़्यादा ही चमक है का? मुझे लगता है चमक कुछ ज़्यादा होती, इस वजह से थोड़ा सा आ, कम दिखता है का। वैसे रेड वाला भी दिखता है लेकिन कम दिखता है ना। चलो ये आप लोग रूल समझ गए, मतलब समझ गए ना। तो इस तरह का एक और बताओ, आ, वैसे तो आप समझ गए हो, एक और दे रहा हूँ बस। चलो आ, जैसे मान लो चार, पाँच और तीन, इसका एलसीएम क्या होगा तीनों का भाई कोई बता दे। मोहम्मद साकिब आप ही बता दीजिए। चलिए बताइए, इन तीनों का एलसीएम क्या होगा? इसमें कुछ नहीं करना है, अगर उनके कॉमन फैक्टर नहीं है तो उनका गुणनफल ही उनका क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा। और हाँ, एचसीएफ के केस में क्या होगा, इस तरह की संख्याओं का एचसीएफ हमेशा वन होगा। क्या होगा, एक होगा। याद रखना, बस बस इतना ही याद रखना, इससे ज़्यादा कुछ नहीं याद करना है। समझ गए ना?
तो बस आप समझ गए ना हम जो कहना चाहते हैं। लेकिन एक बात ध्यान रखना भैया, क्लास को पूरा देखना बाबू, कभी भी जब भी पढ़ना, मैं काहे को परेशान करके रखा है, समझ रहे हो ना। क्लास को पूरा देखना, बिल्कुल छोड़ के नहीं जाना। बाद में ये क्लास यूट्यूब पे उपलब्ध रहेगी, इसकी कोई गारंटी नहीं है, इसलिए जब लाइव होता तभी पढ़ो। जिनको भी पढ़ना है रोज़ रात नौ बजे से, बाद में क्लास यूट्यूब से हट जाएगी तो हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है। लाइव सभी आओगे टाइम पे, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा एक उत्साह बढ़ता है कि बच्चे ज़्यादा जुड़े हैं। यहाँ पे दस लोग देख रहे हो, बाद में हज़ार लोग देखो तो बाद में नहीं मज़ा आती। लाइव में जुड़ो, सभी जुड़ो। शिवकांत शुक्ला, चिराग, भाई मुझे चिराग पासवान याद आते हैं इनका नाम से। ऋतिक सिंह, ठीक है। अब देखो, अब हम क्या करने वाले हैं ये तो आप समझ गए। हाँ, इनका अगर एलसीएम की बात करें तो गुणनफल होगा चार पंचे बीस, बीस तिहाई साठ, इसका उत्तर आएगा। अगर इसमें हम एचसीएफ की बात करें, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, तो वो वन होगा। क्या होगा? वन। अब हम नियम पे चलते हैं, जो नियम है, जो रूल है, उस पे चलें। ठीक है, रूल पे चलो सभी भैया, रूल पे चलो। देखो रूल पे चलो। क्वेश्चन क्या है इधर साइड में? आ, भाई साहब रूल पे चलो। अब अब दो और चार का एलसीएम बताओ। देखो ये उस तरह का क्वेश्चन नहीं है। आप कहोगे इतना छोटा काहे दे रहे हो, इतना छोटा तो सबको आता है, लेकिन जिनको मैथ नहीं आती है उनके दिल पर हाथ रख के एक बार देखो धड़कन कितनी तेज हो जाती है अगर मैथ का क्वेश्चन आता है तो, और इतनी शर्म लगती है कि किसी से पूछ भी नहीं पाते हैं। तो मैं उनके लिए पढ़ा रहा हूँ जिन्होंने उम्मीदें छोड़ दिया मुझे मैथ आएगी भी, उनको आएगी, खुश हो जाओ एकदम दिल से, आएगी पक्का आएगी। देखो समझो कैसे करेंगे पता है, सबसे पहले आ, हाँ इनका दो तरीका होता है, एक तो भाग विधि होता है और एक होता है गुणनखंड विधि। क्या होता भैया? गुणनखंड विधि। तो फैक्टर मेथड से हम लोग पहले वैसे कर लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आ, मार्कर में थोड़ा इंक डाल दें और ये सिस्टम डिस्चार्ज हो गया, कोई जाएगा नहीं। सभी जितने भी साथी हमारे जुड़े हैं ना, वो इस सेशन को लाइक कर दें, तुरंत देर ना करें, तुरंत लाइक करो भाई। देखो यार, अगर आप लोग भी थोड़ा सा उत्साह बढ़ाओगे ना तो क्लास में चार चांद लग जाएंगे, समझ रहे हो ना। हाँ, हिंदी भी कुछ पढ़ते जाओ, चार चांद लगना का मतलब क्या होता जानते हो। क्लास को लाइक करिए और दोस्तों में भी शेयर करिए। आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, आप समझते चलिए, थोड़ा आप समझिए थोड़ा हम समझें, बेहतर होगा। ठीक है, तो मार्कर में हम थोड़ी सी इंक भरते हैं, तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके सेशन को लाइक कर दीजिए और फिर हम आगे बढ़ते हैं अपने प्रोग्राम में। दिख तो रहा है ना? हाँ, कोई चुपके वाला काम नहीं है कि मैं इधर साइड छुपा के खड़ा हूँ लेके, सब लोग देख लो। चलो सपना कुमारी आ रहा समझ में? देखो जिनके कमेंट आते हैं उन्हीं के आते हैं, जिनके नहीं आते वो मुंह में दही जमाए बैठे रहते हैं, क्योंकि जो इतने तगड़ हैं ये लोग किसी और का कमेंट आने नहीं देते हैं। इतना कमेंट करेंगे एक ही सेकंड में ना कि पागल हो जाएगा अगला, लिखेगा ही नहीं वो कुछ। चलो ठीक है, आगे बढ़े फिर हम लोग। तो हम कौन सा मेथड करें आप ये बताओ। अगर गुणनखंड विधि चाहते हो तो बी लिख के कमेंट करो, बी फॉर बाल। और भाग विधि चाहते हो तो ए लिखो, ए फॉर एप्पल, आम, आदमी, औरत, है ना, सब ऐसे ही तो होता है। चलो, मतलब मैं हिंदी की बात कर रहा हूँ, इंग्लिश वर्ड नहीं। चलो तो कौन सा मेथड से किया जाए भाई? चलो देखो ठीक है, कुछ भी करो। सबसे पहले हम क्या करेंगे, दोनों नंबर के फैक्टर करेंगे अलग अलग। फैक्टर करना मैंने पिछली क्लास में बता दिया, अगर आपने नहीं पढ़ा था तो आप पीछे की क्लासों को देखो भैया बाबू, पीछे की क्लासों को देखो, सब समझ में आएगा। फैक्टर सबसे पहले करेंगे दो और चार का, तो इसका फैक्टर होगा वन इंटू टू और इसका फैक्टर होगा one into two into two. ये क्या होता है, गुणनखंड होता है। जिनको ये भी नहीं आता वो पिछली क्लासें देखें जो अभी तक पढ़ाई गई हैं, ठीक है, मैंने गुणनखंड बताया है। इसमें क्या करते हैं भाई साहब, इसमें जो नंबर दोनों में कॉमन होता है उसको घेरते हैं, पहले गोल्ला बना देते हैं, ठीक है। देखो ये दोनों में कॉमन है ना बाबू, ये दोनों में कॉमन है, बोलो हाँ, बोलो हाँ कॉमन है। अब क्या करोगे, नीचे लिखोगे LCM of two comma four. अरे हिंदी वाले लिख दो, दो और चार का लासा, इसको हिंदी में लासा बोलते हैं। लासा काहे बोलते हैं? ला मतलब लघुत्तम, सा मतलब समापवर्त, इसलिए लासा बोलते हैं। अब लासा का मतलब कुछ और है, लासा समझते हैं सब, इसलिए मैं नहीं बोला। चलो तो जो दोनों में कॉमन है उसमें से एक नंबर यहाँ आ जाएगा, इसलिए क्या हो गया आपका, हो गया आंसर हो गया। ये आंसर हो गया क्या? नहीं, ये आंसर नहीं हो गया, क्योंकि इसका आंसर तो चार आना चाहिए। तो समझो जो दोनों में कॉमन था वो तो लिख दिया जाता है, उसके बाद जो लास्ट में बचता है, ये कहता है भाई सबका साथ और सबका आगे का वर्ड बोलेंगे तो लोग गाली देंगे। जो बच जाएगा, जिसका कोई भी साथी नहीं है, अकेला सा है, तन्हा सा, उसको भी इसमें साथ में मिला लेते हैं और इनका गुणा कर देते हैं। आप कहोगे फिर फ़ायदा क्या हुआ भाई, जो कॉमन था उसको भी लिखे हो, जो नहीं था उसको भी लिखे हो, तो फिर फ़ायदा क्या हुआ ये करने का? ये करने का ये फ़ायदा हुआ कि जो ये दो बार था ना, एक ही बार आया। मतलब ऐसे कि जैसे कहीं कोई सम्मेलन हो रहा है, कोई मीटिंग हो रही है, कोई प्रोग्राम हो रहा है, तो उसमें एक एक लोग को एक परिवार से एंट्री है। भाई जो हस्बैंड वाइफ हैं उसमें से एक ही आएंगे, नहीं हस्बैंड भी आ जाए वाइफ भी आ जाए, वहीं पे लड़ाई हो जाए तो सारा मामला डिस्टर्ब हो जाए, इस वजह से उसमें से एक ही आएंगे। आप समझ गए ना। और जो अकेला है, जिसके ना हस्बैंड है ना वाइफ है, वो आ सकता है। जैसे ये ये अकेला था, ये भाई दोनों डबल थे इसलिए इसमें से एक आए। समझ गए ना आप? समझ गए? अब तो समझ गए ना। इनका मल्टीपल कर लो, ये हो गया चार, इस तरह से आपका आंसर हो गया चार। मैंने अभी अभी पहले इसके बारे में बहुत अच्छे से समझा दिया कि ये एलसीएम होता क्या है। ये ऐसा नंबर है फोर, ये एक ऐसा नंबर है कि जिसमें दो से भाग करें तब भी पूरा पूरा कट जाए, जीरो आए, चार से भाग करें तब भी पूरा पूरा कट जाए, जीरो आए। सबको समझ में आया इतना? देखो भाई, अगर आपको मैथ नहीं आती तो क्लास को पूरा देखना, मैं बार बार बोल रहा हूँ, क्लास को पूरा देखना, छोड़ के बीच में ना जाना। अगर वास्तव में सीखना चाहते हो तब बिल्कुल छोड़ के नहीं जाना। और हाँ, नहीं सीखना चाहते हो तो बहुत सारा चैनल यूट्यूब पे मिल जाएगा, खूब खोज लो, बिल्कुल दिल लगा के खोज लो यूट्यूब पे, खूब सारा चैनल मिल जाएगा। कोई चार वीडियो डाला है, कोई चालीस वीडियो डाला है, कोई बीस वीडियो डाला है, पूरा कहीं नहीं मिलेगा। हाँ, क्योंकि तुम पढ़ोगे ही नहीं। किसी का वीडियो दस सेकंड देखोगे, किसी का दो मिनट देखोगे, किसी का चार मिनट देखोगे तो कुछ नहीं होने वाला। किसी भी चैनल पे देखो, लेकिन उसी पे हरदम देखो, पूरा क्लास देखो, तभी समझ में आएगा, याद रखना, ठीक ना। हम ये नहीं कह रहे तुम यहीं देखो, कहीं भी जाओ देखो, लेकिन पूरा देखना, जो भी वीडियो देखना तब समझोगे। चलो अब थोड़ा बड़ा, पंद्रह और दस का एलसीएम क्या आएगा भाई? क्या है को यार, आज पता नहीं क्या हुआ है, सब कुछ गिरी जा रहा है यहाँ पे, लग रहा है कुछ ज़्यादा ही बढ़ गया है का, क्या बोलते हैं उसे, गुरुत्वाकर्षण। थोड़ा थोड़ा साइंस भी हम लोग पढ़ेंगे क्योंकि मैं तो बड़ा बोरिंग लगता है, साइंस में मज़ा आएगी, है ना। बहुत सारे एग्जाम्पल मिलेंगे गांव देश के, आपको सिखाएंगे। बस हम साइंस जल्दी ही शुरू करेंगे, बिल्कुल स्टार्टिंग से। श्रेजल जायसवाल जी, आ रहा कुछ समझ में? मोनिका सिंह, चलो ठीक है। अब हम कमेंट के लिए किसी को नहीं रोकेंगे, कुछ भी भेजो, गाली दो चाहे जितना, ठीक है। हाँ मैंने भी सोचा है, देखते हैं तुम लोग का कितनी हद तक जा सकते हो। चलो कुछ भी भेजो। चलो देखो, दस और पंद्रह का एलसीएम क्या होगा, कोई बताएगा? अब इसका मतलब ये नहीं कि बोल दिए तो तुम गाली देना शुरू कर दो। हमारे और भी साथी कमेंट देख रहे हैं, तुमको बिना कुछ बोले ब्लॉक कर देंगे चुप्पे से। नितेश बता दिए तीस आएगा। विवेक पाल, सपना, राज, ठीक है, बहुत अच्छे। देखो बच्चे, इनका भी आप क्या करोगे, फैक्टर करोगे तो बच्चा फैक्टर में वन सब में रहता है। ये एक ऐसा है ना, ये गांव के क्या है, बाबूजी हैं, कोई भी प्रोग्राम होता, पार्टी होती, जरूर पहुंच जाते हैं, प्रधान है ऐसा समझो, ठीक है। तो ये फैक्टर में सबके रहेंगे। इसके अलावा दो और पाँच होगा, यहाँ पर क्या क्या होगा भाई, वन तो रहेगा ही, तीन और पाँच होगा। इनका एलसीएम के लिए क्या करेंगे, दोनों में जो कॉमन है उसको भी लेंगे, उसके साथ साथ जो कॉमन नहीं है उसको भी लेंगे। मतलब कुल मिला के ये समझ लो तुम कि पंद्रह और दस से कट जाए, मतलब दोनों से कट जाए, वो संख्या हमें बतानी है। लेकिन छोटी से छोटी संख्या, छोटी से छोटी होनी चाहिए। वैसे देखो तो 150 भी कट जाएगा दोनों से, लेकिन 150 नहीं लेंगे क्योंकि 30 एक ऐसी संख्या है सबसे छोटी जो दोनों से कटती है। लेकिन एक चीज़ और समझ लो, एक चीज़ और समझ लो, वो क्या है कि भाई ये डिस्टर्ब क्यों करता है यार? राज पटेल क्या करे, तुम्हें ब्लॉक कर दें? हाँ, किसको बोल रहा है मर जाओ, हाँ लड़ाई कर लो, हाँ कर लो कर लो, लात गुस्सा ले लो दो चार कर लो। चलो देखो, तो जो दोनों में कॉमन है पहले उसको देखते हैं। फाइव दोनों में कॉमन है। उसके बाद देखो वन से तो कोई मतलब नहीं होता भाई, इससे कोई मतलब नहीं, कॉमन रहे या ना रहे, रहे या कहीं चला जाए, इससे कोई मतलब नहीं, क्योंकि कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस नंबर से। तो अब दोनों में क्या कॉमन है, यहाँ पे आप लिखो एलसीएम ऑफ या फिर लासा दस कामा पंद्रह, ठीक है। तो भैया इनका कॉमन क्या है, पाँच है। इसके अलावा बच क्या रहा है, यहाँ पे एक नंबर बच रहा था, कौन कौन सा, एक थी तो तीन बच रहा है, एक थी दो बच रहा है, तो पाँच तीन पंद्रह दूना तीस, इसका क्या हो गया आंसर। सबको समझ में आया? उम्मीद करते हैं सभी एलसीएम सीख गए हैं। सीख गए ना भैया, एलसीएम सीख गए ना बाबू सभी, कि नहीं सीख गए? सीख गए ना? देखो यार बच्चे कम हो रहे हैं, मैं नहीं पढ़ाऊंगा, जान लो। जिनको नहीं पढ़ना तुम सभी चले जाओ पहले, चलो निकल लो जल्दी से। जिनको नहीं पढ़ना केवल खेलने के लिए आए हो तुम चले जाओ। और हाँ, अगर लग रहा है कि ये आ रहा है ना, तो आप जल्दी जल्दी उत्तर बता दो। और सबसे पहले इस क्लास को लाइक करो, चलो जल्दी करो, इस क्लास को सभी साथी लाइक करो, देर ना करो, जल्दी करो भाई फटाफट, देर ना करो। और क्वेश्चन अब कुछ बढ़ने वाले हैं, चलो बहुत मजे ले रहे हो ना, चलो बताओ। अरे इको ऐसे लिख दो अड़तीस। चलो इस क्वेश्चन का जवाब दो, कितना आएगा। इस सेशन को सभी लाइक करो भाई, देर ना करो, और चैनल को भी सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, अगर आप उसे निभाते चलेंगे ना तो बिना कहे पूरा दिल से हम पढ़ाएंगे, लेकिन अगर आप धोखा दोगे ना तो फिर वही अपनों ने दिया है धोखा, गैरों से शिकायत क्या है ना। तो फिर शिकायत की कोई बात ही नहीं बचेगी, वजह ही नहीं बचेगी, तो हम कुछ कहेंगे ही नहीं, जो भी मन करेगा हम भी कर लेंगे। नितेश, अंशु, सोनू, जितेंद्र, जितेंद्र जरदारी इनका नाम है, और इनका मैथ कमज़ोर है। भाई जरदारी साहब नाम तो बड़ा ज़ोरदार है आपका, फिर मैथ आपकी कैसे कमज़ोर हो गई? कुछ तो गड़बड़ है। नहीं, हम मैथ बेसिक तो नहीं पढ़ते हैं, ये जो पढ़ा रहे हैं ना ये बड़की वाली है। ऐसे ऐसे लोग आ जाते हैं, देख रहे हैं क्या पढ़ा रहे हैं, कह रहे हैं बेसिक पढ़ते हो। चलो इसका आंसर कितना आएगा कोई बताएगा?
सोनू प्रजापति, संदीप, आप लोग कोशिश करो। देखो इसका आंसर बताना, कल तीन अंक वाला करवाएंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम हमारे पास भी नहीं है। देखो बच्चे पचास के ऊपर भी नहीं जाते हैं तो हम क्यों पढ़ाएं बताओ। आप लोग क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अगर यूट्यूब पे देख पा रहे हो तो। बच्चे कम से कम सौ बच्चे तो रहें तब हम एक आध दो घंटा पढ़ा दें। आप लोग क्लास शेयर नहीं करोगे, कल से शेयर करना, आज तो टाइम ही नहीं है, ठीक है। शेड्यूल क्लास कर दी गई है, अभी जाके शेयर कर दो, कल से शेयर करना। जो भी आपके साथ में उसको पकड़ के लेके आना, याद रखना। बच्चे कम से कम सौ बच्चे होने चाहिए, कम से कम सौ बच्चे होने चाहिए, तब हम कम से कम दो घंटा पढ़ाएं, डेढ़ घंटा। बीस बच्चे हैं, चालीस हैं, बहुत ज़्यादा पचास हैं, तो क्या करें बताओ। चलो फिर बहुत बहुत धन्यवाद आपको। कल की क्लास में जुड़ना रात नौ बजकर पंद्रह मिनट से इस चैनल पे, और क्लास को शेयर करना बिना कहे, ठीक है, बिना कहे क्लास को शेयर करना कल।